मंत्री की की ओनलाइन शिकायत राइसेन में एक अजीबो गरीब मामला देखने में आया है जहां इमेल के माध्यम से पूर मंत्री की शिकायत राइसेन कलेक्टर उमा शंकर भार गवशे की गई साची बिदान सबा जिला कांग्रेश अध्यक्ष संदीप मालवी ने कांग्रेश सरकार में स्कूल सिक्षा मंत्री रहे डाक्टर प्रभुराम चोधरी की शिकायत की लागडाउन के उलंगन और सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करने और दूसरे जिले से राइसेन जिले क की सीमा में प्रभेश करने पर कर्रवाई की मांग की जिला कलेक्टर रहे से यही मेल के माध्यम से की शिकायत राइसेन के साची बिदानसबा अध्यक्ष कांग्रेश अध्यक्ष संदीप मालवी ने पूर मंत्री ड. प्रुबराम चोधरी की लागडाउन का उलंगन सोसल ड इस्टेंसिंग का पालन नहीं करने और दूसरे जिले से राइसेन जिले की सीमा में प्रवेस करने पर लागडाउन के उलंगन करने की शिकायत राइसेन कलेक्टर उमाब शंकर भारगाउशे की संदीप मालबी जी का कहना है कि जहां एक और देश में कोरोना बाइरस जैसी महा हमारी फैली हुई है बहीं पूरिद भारत में लागडाउन चल रहा है बहीं पूर्व सिक्षा मंत्री डक्टर प्रूर शागर से हमारे संबाद्दाता अनिल बर्मा की रिपोर्ट सुर्की विधान सबा में कांग्रेस कारी करताओं पर जूटे मामले दर्ज तो सड़क से लेकर विधान सबा तक गुंजे की आबाज हर्श यादब ने कहा शराब तसकरी के मामले में जशी नगर के ब्लाक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष दिलीप पटल पर प्रकराण दर्जकर जेल भेजने के मामले में पूर मंत्री एबं विधायक हर्श यादब बंड़ा विधायक तरवर सिंग प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कारिकारी अध्यक्ष सुरेश चौदरी एबं जिला कांग्रेस प्रभारी बीरैन सिंग गौर्ण ने पुलिस अधिक्षक हमिज सिंग शांगी से मुलाकात की इसपी से पूरु मंत्री हर्श आदम ने कहा कि बिलाक कांग्रेस जैसी नगर अध्यक्ष पटैल पता था कैज़त बाजपा नेताओं के इशारे पर दर्ज जूटे मुकद में की और पुलिस अधिक्षक स्तर की मामली की जाच की जाच जाए किसी नेगर ब्लॉब कामेटी के अध्यक्ष है जिली पटेल जी का मामला था उनकी ओपर जूटा मामला बद्जानती पूर्भग कहीं न कहीं किसी कि दवाव में राइन तक दवाव में पनाये गया था तरापका उस मामले में हम लोग क्या बंद्य ने आये थे और अध्यक्षक से हम लोगों ने आगाई भी किया है कि जो हमारे जिली की फेजा है कुछ लोग प्रिकाड़ने का प्रयास कर रहे हैं हम लोग चाहिए और इसमें सही कारवाई नहीं हुए इनके द्वारा जो ग्यापन दिया जया है को अत्रिक पुलिसर इसक्त को भीना को ज हमारे शांबात दाता शरष शर्मा की रिपोर्ट कबर का असर राइसन जिले के बेगम गंज में B-news की खबर का असर हुए बीनिऊज ने बेगम गंज के ग्राम धुआज में ग्यहूँ खरीदी केंदर पर सोसल डिस्टेंसिंग और मास्क का उपयोग नहीं किया जा रहा था और नहीं सेनेटाइजर का उपयोग किया जा रहा था इस ख़बर को बीनिऊज पने प्रमोकता से दिखाया जिसके चलते त निक्ता तेवारी द्वारा आज ग्राम ध्वाज खरीदी केंडर पर पहुंच का जाच की गई और निर्देशित किया गया कि मास्क सैनेटाइजर सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करें तैसिलदार निक्ता तेवारी द्वारा तो साइटी प्रबंदक को जम कर फटकार लगाई और आगे लापरबाही ना होने पर बात कही गई है अगर हुई तो कार्रवाई करने की बात भी कही गई है बेगम गंसे हमारे शमबाद दाता शर शर्मकी रपूर्ट बताया गया कि जो है सोसल डिस्टेंसिंग का पालन कराने कराया जा रहा उनके द्वारा और हमने यहां पर अभी स्वख्षमन को निर्देशिती किया कैसे के निर्देशिती है